आज से ऑलमोस्ट एक साल पहले मैंने थिएटर में ऐसा सीन देखा जिसको शायद इंडियन सिनेमा की one of the best entries में हमेशा रखा जाएगा। रोलेक्स इन विक्रम, भाई पूरा थिएटर फट गया था लिटरली। अचानक से वक्त बदल गया, जज्बात बदल गए, जिंदगी बदल गई। तब शायद मैंने सोचा भी नहीं था कि इससे ज्यादा पावरफुल फर्स्ट लुक किसी कैरेक्टर का दोबारा हो सकता है, बट ओ मैं कितनी गलत थी। Suriya is back with the bang और इस बार जिस न्यूक्लियर बॉम्ब को वो लेकर आए हैं उसका नाम है kanguva. पैन इंडिया मूवीज तो बहुत सारी देख ली हम लोगों ने, लेकिन ऐसा पावरफुल फर्स्ट लुक शायद जिंदगी में पहली बार देखोगे आप। एक्टर्स को जरूरत पड़ती है डायलॉग्स की अपनी बातें ऑडियंस तक पहुंचाने के लिए, लेकिन suriya के पास एक स्पेशल टैलेंट है, ये सिर्फ अपनी आंखों से पब्लिक को हिप्नोटाइज करते हैं, डायलॉग्स वगैरह मैटर ही नहीं करते। हाँ तो पहले kanguva की बात करते हैं। फिल्म है किस बारे में ज्यादा डिटेल्स रिवील नहीं करूंगी। बाहुबली देखी आपने, एक माइटी वॉरियर की कहानी, जब पूरे तीन घंटे की फिल्म में आप एक अलग ही दुनिया में पहुंच जाते हो। बस सेम थीम और सेम पैटर्न पे kanguva को तैयार किया गया है। हिस्ट्री में बेस्ड एक माइटी वॉरियर को ट्रिब्यूट देने का काम करेगी ये फिल्म, जिसके बारे में आज तक सिर्फ किस्से कहानियों में सुना है, अब उसको शक्ल दी जाएगी। एक्चुअली इससे पहले जब फिल्म के पोस्टर्स आना शुरू हुए थे ना, तो ऐसा लग रहा था कि इस बार कुछ अलग ही होने वाला है, लेकिन ऐसा होगा इतना खतरनाक, इतना ज्यादा पावरफुल, ये तो किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था। मतलब विजुअल्स तो सच में आपके होश उड़ा देंगे। एक एक फ्रेम ऐसा बनाया गया है जिसको पॉज करके आप वॉलपेपर बना सकते हो मोबाइल कंप्यूटर का। अपने लीड कैरेक्टर को प्रेजेंट कैसे करना है, अक्सर ये चीज बड़े-बड़े डायरेक्टर्स के सिर्फ दिमाग में रह जाती है, वो उसको स्क्रीन पे कन्वर्ट नहीं कर पाते। लेकिन जो एस एस राजामौली जैसे डायरेक्टर्स हैं वो इस मिशन इम्पॉसिबल को पॉसिबल करने का पावर रखते हैं। जैसे आर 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 का ये अमेजिंग एनिमल वाला सीक्वेंस, अनएक्सपेक्टेड, अनथिंकेबल, लेकिन राजामौली के लिए सब कुछ पॉसिबल। सच बोलूं, kanguva के teaser में एक सीन को देखकर सेम टू सेम वैसे ही पॉजिटिव वाइब्स आए मुझे। वो जगह जहां पे अपने लीड कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस किया गया और साथ में एनिमल्स को एज सपोर्टिंग एक्टर यूज करना। आपने सोचा नहीं होगा, लेकिन ये दोनों एनिमल्स को इस फ्रेम में डालकर डायरेक्टर सर अपने वॉरियर की क्वालिटीज को एक्सप्लेन कर रहे हैं। खतरनाक प्रेजेंटेशन। अक्सर big budget pan India movies के बारे में हम शिकायत करते हैं ना कि यार V F X, C G I effects ये सब थोड़े एवरेज हैं पैसों के कंपैरिजन में, बट बॉस kanguva के teaser में सब कुछ टॉप लेवल का है। मुझे यकीन नहीं होता इतने कम पैसों में ऐसी क्वालिटी कैसे अचीव कर ली इन लोगों ने। अनडाउटेडली जितने सॉलिड फिल्म के विजुअल्स लग रहे हैं उसको तगड़ी टक्कर दे रहा है इसका बैकग्राउंड म्यूजिक, लिटरली आग लगा दी। teaser को देखते वक्त मेरे दिमाग में बस यही लड़ाई चल रही थी, आंखों के सामने जो है या फिर कानों से जो सुनाई दे रहा है, ज्यादा इंपॉर्टेंस किसको देनी है। मुझे पता है नॉर्थ में लोग hindi लैंग्वेज में इस teaser को देखना पसंद करेंगे, बट दोस्त अगर सबटाइटल्स पढ़ सकते हो ना तो एक बार ओरिजिनल तमिल वर्जन जरूर देखना इस glimpse teaser का। वहाँ एक अलग ही लेवल की एनर्जी और वाइब्स फील होंगी आपको। और फाइनली वो मोमेंट जो इंग्लिश डिक्शनरी में लिखा हुआ शब्द गूजबम्प्स को डिफाइन करता है, suriya का introduction as kanguva, wow boss film का टिकट अभी से बुक करने को तैयार हूं मैं, जितने पैसे चाहिए उतने ले लो। मतलब इतना ज्यादा इंटेंसिटी है ना suriya की आंखों में, कमाल का डेडिकेशन होता है इनका, हर फिल्म के कैरेक्टर को रियल जैसा फील करवा देते हैं। रोलेक्स को कुछ इस तरह स्टैब्लिश कर दिया इन्होंने सिनेमा लवर्स के दिमाग में। पूरे तीन घंटे की फिल्म में सिर्फ तीन मिनट चाहिए थे suriya को, और इस बार तो गेम सिर्फ कुछ सेकंड्स का है, बस दो तीन सीन्स के दम पर suriya ने kanguva के फर्स्ट लुक को इंडियन सिनेमा की हिस्ट्री में परमानेंट फिक्स कर दिया। अब इस बात में कोई डाउट नहीं है कि इस glimpse teaser के दम पे फिल्म को अभी फिलहाल तो अच्छा खासा हाइप मिलने वाला है, पब्लिक की मोस्ट एंटिसिपेटेड लिस्ट में जाएगी ये। बट डर लगता है मुझे ये सोचकर कि कहीं kanguva दूसरी विक्रम बन के ना रह जाए। बस गलत मत समझिए, बहुत डीप थॉट है ये।
विक्रम जैसी मास प्लस क्लास फ़िल्म अभी तक बनी नहीं है इंडिया में thanks to director Lokesh Kanagaraj का लार्जर देन लाइफ वाला विजन। बट मैं शॉक रह गई थी ये जानकर कि विक्रम का नॉर्थ बेल्ट में बॉक्स ऑफ़िस परफॉर्मेंस इतना पुअर कैसे हो सकता है। तमिल बेल्ट में फ़िल्म ने रिकॉर्ड ब्रेकिंग कलेक्शन किया था और वो एक्सपेक्टेड भी था यार, इसीलिए ज़्यादा बड़ा झटका नहीं लगा वहाँ पे। बट इतने टॉप लेवल का क्वालिटी सिनेमा नॉर्थ बेल्ट में ऑडियंस तक नहीं पहुँचा, रीजन सिर्फ़ फ़िल्म के मेकर्स थे जिन्होंने पब्लिक को सीरियसली नहीं लिया। अब मुझे kanguva के लिए वही सेम टू सेम डर लग रहा है, इसके अंदर पूरा पूरा पोटेंशियल है इंडिया की दूसरी बाहुबली बनने का। लेकिन फ़िल्म के मेकर्स को एस एस राजामौली की मार्केटिंग स्किल से भी इंस्पिरेशन लेना पड़ेगा गुरु। ऑडियंस ऑडियंस होती है, नॉर्थ साउथ सिर्फ़ दिमाग में है। अगर वाकई kanguva के मेकर्स इस लैंग्वेज बैरियर को तोड़ देते हैं ना, तो पक्की बात है 2024 में ये फ़िल्म एक तरफ़ होगी और दूसरी तरफ़ बाकी मूवीज़ सिर्फ़ इससे कम्पीट करेंगी। वैसे फ़िल्म में disha patani भी है ऑपोजिट suriya, इनका कैरेक्टर शायद किसी रिपोर्टर मैडम वगैरह का होगा जो kanguva पर रिसर्च करेंगी। मुझे पता है अपने hindi वाले बंदे दिशा की एक्टिंग में दशा देखकर ये नाम सुन के थोड़ा घबरा गए होंगे। टेंशन ना लो, ये जो suriya है ना, ये अकेले हीरो हीरोइन सपोर्टिंग एक्टर सबकी एक्टिंग खुद कर लेते हैं, उस डिपार्टमेंट में शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। तो फिर सच सच बताओ क्या बोलती पब्लिक, कल रात को kanguva को देखकर आपकी नींद थोड़ी सी उड़ गई थी या फिर नहीं? पैन इंडिया गेम में क्या लग रहा है, बाहुबली के रिकॉर्ड्स को चैलेंज करने वाली फ़िल्म फाइनली मार्केट में आ चुकी है या फिर विक्रम जैसा हाल तो नहीं होने वाला है अपनी suriya भैया की फ़िल्म का? मेकर्स को सावधान रहना पड़ेगा, हाँ कि ना? बोलो बोलो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.